नमस्कार दोस्तों, बॉलीवुड एक्ट्रेस श्रीदेवी का दिल का दौरा पड़ने से मुंबई में निधन हो गया। चौवन साल की अदाकारा अपने पति बोनी कपूर और छोटी बेटी खुशी के साथ रविवार को दुबई में एक शादी में शरीक होने गई थीं। अचानक श्रीदेवी के निधन से पूरा बॉलीवुड जगत स्तब्ध है। जानकारी के मुताबिक श्रीदेवी के मुंबई स्थित घर पर नज़दीकी लोगों का पहुंचना शुरू हो गया है, जहां वे उनकी बड़ी बेटी जान्हवी कपूर को ढांढस बधा रहे हैं। बताया जा रहा है कि फिल्म धड़क की शूटिंग के शेड्यूल की वजह से जाह्नवी फैमिली के साथ दुबई नहीं जा सकी थीं। बीते रविवार को ही बॉलीवुड एक्ट्रेस श्रीदेवी छोटी बेटी खुशी और पति बोनी के साथ मुंबई एयरपोर्ट पर देखी गई थी। बॉलीवुड ने श्रीदेवी को श्रद्धांजलि देने का सिलसिला शुरू कर दिया है। एक्टर सिद्धार्थ मल्होत्रा ने ट्वीट करके कहा कि श्रीदेवी मैम के निधन की खबर से मैं बेहद परेशान हूँ। वहीं एक्ट्रेस प्रियंका चोपड़ा ने ट्वीट करके कहा कि मेरे पास शब्द नहीं है श्रीदेवी को प्यार करने वाले हर शख्स के प्रति संवेदना। एक काला दिन, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। क्रिकेटर मोहम्मद कैफ ने भी ट्वीट कर कर श्रीदेवी को श्रद्धांजलि दी। 13 अगस्त उन्नीस को तमिलनाडु में जन्मी श्रीदेवी ने 1975 में आई फिल्म जूली से डेब्यू किया था। इनमें वह चाइल्ड आर्टिस्ट के तौर पर नजर आई थी। उन्नीस सौ तिरासी में आई फिल्म हिम्मतवाला ने उन्हें रातों रात स्टार बना दिया था। इसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। बता दें कि श्रीदेवी ने आखिरी बार मॉम फिल्म में काम किया था, जो जुलाई सात को रिलीज हुई थी। इसके पहले वो 2012 में आई फिल्म इंग्लिश विंग्लिश में भी नजर आई थी। आप भी कमेंट बॉक्स में श्रीदेवी जी को श्रद्धांजलि दे सकते हैं। अगर आप कुछ और भी कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अवश्य कहें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।